आपने कई बार सुना होगा कि इनसान अपने दुख से ज्यादा दूसरों के सुख से जलता है ये बात पड़ोसी देश पाकिस्तान के पियम इमरान खान पर फिट बैटरी है क्योंकि इमरान खान इससे परिशान नहीं है कि देश में जारी सियासी उथल पुतल के बीच कब उनकी कुरसी चली जाए बलकि इस बात से परिशान है कि यूक्रेन और रूस में जारी जंग के बीच भारत रूस से क्रूड ओयल कैसे खरीद रहा है यूरोपी संग भारत पर रूस के खिलाफ बोलने के लिए प्रेशर क्यों नहीं बना रहा है भारत यूक्रेन और रूस के मसले पर नूट्रल रहकर भी कौड के साथ गड़ बंधन में कैसे है इमरान खान दुनिया में भारत की धाक से चलते भी है और अपने विपक्षी नेताओं को घेरने के लिए हिंदूस्तान की विदेश नीती की तारिफ भी करते हैं ताकि किसी तरह खूर्सी जाने का संकट डर जाए आईएब आपको बताते हैं कि इमरान खान ने हिंदूस्तान की विदेश नीती की तारिफ क्योंगी विपक्ष के अविश्वास प्रस्ताफ का सामना कर रहे इमरान खान ने रविवार को खैवर फुक्तुनवा के मलकन दिलाके में एक जन सबाग को सम्बोधित कर तेवे भारत की तारिफ की है अमेरिका और रूस के साथ भारत की दोस्ती का दिया हवाला देते वे इमरान खान ने कहा कि मैं अपने पडोसी देश की प्रशंसा करता हूँ क्योंकि उनकी हमेशा स्वतंत्र विदेश्ट मी दिरेखे आई ये बापको दिखाते हैं कि इमरान खान ने क्या कहा मैंने अमेरिका को बार-बार कहा है कि हम अमन में तुम्हारे साथ हैं जग में आपके साथ नहीं जो शेबार शरीफ ने यूरोपियन यूनियन की बात की वो ज़रा गौर से सुनने यूरोपियन यूनियन के अमबैसडर्स ने प्रोटोकॉल तोड़ते वे किसी इमबैसडर्स को ये हक नहीं है कि वो देश की विदेश नीती पर जनता में बात करे उन इमबैसडर्स ने प्रोटोकॉल के खिलाफ पाकिस्तान को कहा कि आप रूस के खिलाफ बयान दे मैंने उनसे पूचा कि क्या यही बात आप हिंदुस्तान से कहेंगे इनकी जान जाती हिंदुस्तान को कहते वे और हम कोई इनके गुलाम है कि हम कहें कि जनाब हम उनके खिलाफ बयान दे इमरान खान यही नहीं रुके उन्होंने पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवास की अध्यक्ष और तीन बार के प्रधानमंत्री नवा शरीफ के छोटे भाई और पाक संसद में विपक्ष के नेदा शाबास शरीफ पर भी निशाना साधा इमरान ने कहा कि मैंने जब यूरोपी संग के प्रोटोकॉल तोड़ने के खिलाफ बात की तो शाबास शरीफ और उसका बेटा कहता है इमरान खान ने बड़ा गलत काम किया उसने गोरों के सामने ये बात कह दी शैबास शरीफ आपकी सबसे बड़ी खासियत ये है कि वो बूट पॉलिश बड़ी अच्छी तरह करता है या जब भी कोई बूट देखता है पॉलिश करना शुरू कर देता है और जब कोई गोरा देखता है सूट पहले अंग्रेजी बोलता हुआ तो फटा फट उसके जूते पॉलिश करना शुरू कर देता है शैबास शरीफ में एक आज़ाद इंसान हो अल्ला के सिवा किसी के सामने नहीं जूटूँगा मेरे मुल्क की फॉरण पॉलिसी मेरे लोगों की बहतरी के लिए हो साथ वाला हमारा मुल्क है हिंदुस्तान मैं आज हिंदुस्तान को दाद देता हूँ इन्होंने हमेशा आज़ाद फॉरण पॉलिसी रखी आज हिंदुस्तान उनके साथ मिला हुआ है उनका गटबंधन है क्वार्ट के अंदर अमेरिका की गटबंधन की हुई है और अपने आपको कहता है कि मैं नूट्रल हूँ रूस से तेल मंगवा रहा है जबकि प्रतिबन लगे वह है क्योंकि अहिंदुस्तान की पॉलिसी अपने लोगों की बहतरी के लिए है इमरान कान के इस बयान की पीछे की वज़ा भारत की रूस और अमेरिका के साथ मजबूत दोस्ती है पीम मोदी की लादमीर पुतिन और जो बाइडन दोनों के साथ अच्छी ट्यूनिंग है यही वज़ा है कि पश्चमी देश चाहकर भी रूस यूक्रेन मामले में भारत पर दबाव नहीं बना पा रहे है भारत नहीं यूक्रेन और रूस में जारी युद्ध को लेकर अपने न्यूट्रल स्टैंड पर कायम है वही चीन के खिलाव बने क्वार्ड में बतौर मेंबर अमारिका के साथ है तो दूसरी ओर जंग के बीज यूरोपी संग समेथ कई देशों की ओर से रूस पर लगाए गए प्रतिवंदों के बावजूद भारत रूस से कच्चे तेल की डील करने को तयार है लेकिन दूसरी ओर पाकिस्तान पर यूरोपी संग रूस के खिलाफ बयान देने के लिए दबाव बना रहे हैं इसी से बॉकला कर इमरान खान ने ऐसा बयान दिया है तो कैसा लगा आपको मारा वीडियो हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए बाकिये देश और दून्या से जुड़ी तमाम बड़ी खब रोगले सब्सक्राइब करिए हमारा चैनल टीवी नाइन भारत वर्ष डिश्टरू